नमस्कार आदाब आभार अभिनंदन पहिचाने क्या हम हैं चिक में एक इत बात जानती हैं मा बनना दुनिया का सबसे बड़ा सभाग्य है वो एक ऐसा पल होता है जब एक बच्चे को अपनी गोद में उठा कर सारे जहां के खुशियों का सुख समेट लेती है बुजे पर इसके आलावा भी है कुछ चिकमेक जो इन खुशियों को लगा सकती है आज अगर ना करवाई प्रसव की बाद की जाच समझी गजब दीदी भाईया लोग आज का एपिसोड में हम बात कर रहे हैं कि प्रसव के बाद एक महिला और उसके बच्चे को मिलने वाली जाच से दोनों स्वस्त रहते हैं तो चलिए सुनिए तुम्हारे सवाल का जवाब यहाँ है उस मजदूर को देखो कितनी गहरी नीव बना रहा है अरे दीदी आप भी ना कहा लेकर आ गई हो मुझे और क्या आप नहीं जानती कि जितनी गहरी नीव होती है इमारत उतनी ही मजबूत बनती है बस यही तो समझाने लेकर आई हूँ कि प्रसव के बाद एक महिला को दोबारा जन मिलता है और जैसे गहरी नीव से नया घर मजबूत बनता है वैसे ही प्रसव के बाद की जानत से महिला और उसकी शिशू की अच्छी सेहत बनती है हाँ दीदी आप बात तो सही बोर रही है मगर प्रसव के बाद की देखभाल तो घर पर भी हो सकती है ना फिर जानत की क्या जरूरत है देखो सरीटा घर पर देखभाल तो हो सकती है लेकिन जच्चा बच्चा की पूल रूप से देखभाल हो इसके लिए एनम या आशा दीदी यानी मेरे पास प्रसव के बाद की कम से कम चार जाज कराना जरूरी होता है क्योंकि इसके काफी फायदे हैं जो घर पर की जाने व पाले संभाविक खत्रों की संकेतों को समझा जा सकता है ताकि उनका समय रहते सही इलाज हो पाएं बच्चे का पहला टीका करण भी हो जाता है जच्चा बच्चा के अच्छे स्वास्थ और सेहत को बनाए रखने के लिए मैला को 6 महीने की आईरें की खुराक पॉस्टिक खानपान की सला और परिवार नियोजन की जानकारी दी जाती है क्योंकि मा स्वस्त रहेगी तो बच्चा भी स्वस्त रहेगा है ना हाँ हाँ क्यों नहीं बिल्कुल सही बात है दीदी मैं तो सोचती थी कि ना जाने क्यों सभी स्वस्थ बच्चा होने के बाद भी जाज के लिए जाते रहते हैं अब समझी न क्यों जाते हैं और क्यों जाना चाहिए हाँ दीदी जच्चा बच्चा के स्वास्थ को बरकरार रखने के लिए और अब मैं भी प्रसव के बाद की सभी जाज कराऊंगी कजब जब इतना फायदा है प्रसव के बाद की जाज का तो काहे पीछे रहें बोलो तो भाया स्वास्थ में ना आने दे कोई आज करवाएं प्रसव के बाद की सभी जाज धन्यवाद